नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं How to Learn Astrology YouTube Channel नमस्कार दोस्तो आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने YouTube Channel में दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको पैसा और धन, सुक्षम्रदी सब्सक्राइब दोस्तो सास्त्रों में बताये गए उपायों का यदि आप पूरे विदी विदान से पालन करते हैं तो आपका स्वास्त भी ठीक रहेगा वे साती सात आपके भागे उदे के होने के आसार भी बढ़ जाते हैं बागे उदे के साथ-साथ आपकी किस्मत के सभी सितारे चमकने लगते हैं। इसलिए प्रतेएक वीडियों में हमारे दुवारा बताये के पूरे उपायों को पूर्ण सा सुने पूरी वीडियो देखे ताकि आपको पूर्ण जानकाली हो सके। वैसे तो धन प्राप्ती के लिए माता लक्षमी को याद किया जाता है। माता लक्षमी की पूजा बड़े विदी विदान से और पूरे सज्चे मन से सरदावाव से की जाती है। लेकिन माता लक्षमी के साथ-साथ नारायन यानि श्री हरी विष्णूजी की भी पूजा करन जो ना तो आज तक आपने सुना होगा और ना ही किया होगा और जिस किसी ने भी किया होगा उसके घर में बरक्कत की कोई कमी नहीं रहे गई होगी तो दोस्तो अगर आप भी जानना चाहते हैं इस टोटके के बारे में इस उपाय के बारे में तो आप इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और पूरी विधी को अच्छी तरह से समझ लें क्योंकि दोस्तो ये टोटका या फिर ये उपाए तभी कारे करता है जब आप इसमें कोई भी गलती ना करें इसके लिए जरूरी है कि आप इस वीडियो को पूरा अंतर तक देखें और वीडियो को लाइक करें सबस्क्राइब करें हमारे इस चैनल को और कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बली लिखना ना भूले दोस्तो हमारे घर में पाए जाने वाली रसोई और उसमें होने वाले सामान बहुत ही महत्वपूर होते हैं रसोई में पाए जाने वाला तबा और कडाई दो ऐसी वश्तोय हैं जिनके उपर लाखों टोने टोटके किये जा सकते हैं क्योंकि तवे से या कडाई से किये जाने वाले उपाए बहुत ही जल्दी अपना प्रवाव दिखाते हैं जातक अपनी मनो कामना को मन में रखते हुए जब भी ये उपाए टोटके करता है तो उसके उपाए बहुत ही जल्दी अपना असर दिखाने रखते हैं इसलिए आज की वीडियो में हम आपको तवे से किये जाने वाला एक ऐसा ही उपाए पताने वाले है जिसे करने से आपके जीवन की सभी समश्याए और दुख अपना दम तोड़ देंगे वहीं आपके मन में जो भी मनो कामना है घर में सुक समर दिल लाने की जो भी आपकी इच्छा है मन चाहाँ धन प्राप्त करना चाहते हैं तो वे सभी आप कर पाएंगे तो दोस्तों अगर आपको वीडियो चिल लगे तो आप इसे लाइक अबश्य करें और अपने दोस्तों वे रिस्तोदारों के साथ इसे शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली लिखना ना भूले साथ ही आपको जिस प्रकार से हमने पहले भी अन्य वीडियो में बताया है कि आपको अपनी घर के ज़ाडू पर कभी पैर नहीं रखना चाहिए और ज़ाडू को हमेशा ही ऐसे ही रखना चाहिए कि आपके घर में आने जाने वाले व्यक्तियों की नजर उस पर ना पड़े उसी प्रकार से आपको घर में तवा वे कड़ाई कभी भी उल्टी करके नहीं रखनी चाहिए चाहिए वो दोने के बाद हो या दोने से पहले हो साथ ही इन्हें इस प्रकार से रखना चाहिए कि हर किसी व्यक्ति की नजर इस पर ना पड़े यदि आवश्च लगता है किसी कार्रेक को करने के लिए या कोई खाना बनाने के लिए तो आप इसे निकाले, इस्तमाल करें, धोदेने के बाद सुखाने के लिए से उल्टा रखें लेकिन उसके बाद आप इसे सीरा करके ही अपने घर में रखें। ऐसा करने से जहां एक और बरकात आती हैं लेकिन अगर इसे उल्टा करके रखते हैं तो आपके घर की गोपनिता खतम होने लगती हैं। दोस्तो ऐसा माना जाता है कि रात्री के समय हमारे पित्रगण हमारे घर में एक बार अवश्या आते हैं। इसलिए आपको अपने घर की रात्री के समय खाना आदी बनाने के बाद वे खा लेने के बाद कभी भी गंदा या पिर जूटा नहीं रखना चाहिए। आते हैं काम धंदे से और वे खाना खाकर जूटे बरतन छोड़ देते हैं। ऐसे में उनके घर की बरकत है वे खतम हो जाती है। अच्छे से संपन्न घर परिवार भी धीरे धीरे रस्ते पर आजाता है। और घर से धन दोलत वे मा लक्ष्मी रूट कर चली जाती है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके घर में कलेश आदी की संभावना बनी रहती हैं। आई दिन जगडे होते ही रहते हैं। तो आप इस बात पर भी गौर कीजिए। कि आपके घर में जब भी बरतन साफ होते हूं, तो क्या उन्हें ठोक पीट कर या फिर उनमें से आवाज आती है क्या। ऐसा लगता है क्या जिस परकार से बरतनों को पटका जा रहा हूं। या फिर बरतन दोते हैं जब आवाज आती है क्या। क्योंकि जब भी कभी आपके घर में रोसोई में बरतन साफ किये जाते हैं तो उनमें जयदा आवाज नहीं आनी चाहिए। क्योंकि जब ज़जा आवाजें आती हैं, बरतन आपस में टक्रा कर खटकते हैं तो घर में कलेश की स्थिति उत्पन हो जाती है। तो अगर आपके भी घर में ग्रेकलेश का माहौल है, तो आप इसे तुरन ठीक कीजिए। जिस प्रकार से घर में जूटे बरतन रखने से लक्षमी जाती है, वे धन की आवग कम हो जाती है। उसी प्रकार से बर्तनों के आपस में खटकने से घर में ग्रै कलेश होती है। तो अगर आप भी आए दिन होने वाले जगड़ों से परिशान हैं, तो आप अपने घर में होने वाले बर्तनों की खटपट को जड़ा कम कीजिए। दोस्तों, बर्तनों के द्वारा अपने रसोई में ही किये जाने वाले टोटकों की बहुत बड़ी श्रिंखला है, बहुत से ऐसे टोटके हैं, जिने करके आप अपने जीवन में अलग-अलग प्रकार से सफलता हैं प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आ अगर आप कमेंट अवश्य करें, अन्यता, आप कमेंट बोक्स में जैब जर्णग वली एक बार अवश्य लिखी, दोस्तों, जब आप रातरी में अपना भोजन आदी समाप्त कर लें, उसके बाद अपने घर के सभी बर्तनों को जब आप साफ कर लें, तो उसमें खास तो तो वे अपने घर के किसी अन्य सदस्य से करवा सकती है। चाहे वे छोटा बच्चा ही क्यों ना हो या फिर अपने पती दुवारा करवा सकती है। अपने छोटे बच्चे को या फिर अपने पती को एक बार कह दें कि इस तवे के ऊपर एक तेजपत्ता वे एक इलाईची ला करके रख दें। अगले दिन की सुबा उठने के बाद आप सबसे पहले अपने घर की रसोई में जाकर एक मा अनपूर्णा के नाम का दीपक अवश्य जलाएं। गर के आपके रसोई में किसी भी कोने में रख करके एक दीपक को माता अनपूर्णा को याद करके उस दीपक को जला दें। दीपक देशी घीका हो तो अति उत्तम है। अन्यता आप सरसों के तेल से भी ये दीपक जला सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर में धन दानने की बरकत हमेसा ही बनी रहती है। इसके बाद जो आपने तेज पत्ता और इलाइची तवे के ऊपर रखा था उसे आप जब भी अपने घर में पहली बार जब चूला जलाएं तब उस चूले को जला देने के बाद आप उसे जला दें। तब अन्य अपने कारे जैसे चाय बनाना, खाना बनाना आदी कारे करें। बस इतना सा कारे आप यदि परते दिन करेंगे तो आपके घर में इतना धन आएगा कि आप यकीन भी नहीं कर पाएंगे। इतना धन आएगा वे माता लक्ष में इतनी परसंद हो जाएंगी कि दो आपको बगव that किसी भी भगवान का नाम एक बार अवश्य लिख देना होगा बस हम समझ जाएंगे कि आप क्या चाथे हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही तक फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक करे दे में जादा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जाए बजरंग बली